Hi guys, my name is Milap Gupta and you are watching me on my YouTube channel MG Edutainment. दोस्तों, NIOS बोर्ड ने अप्रैल 2023 का रिजल्ट फाइनली डिक्लेयर कर दिया है। अब यहां पर मैं आपको यह बताऊंगा कि आप रिजल्ट को चेक कैसे करेंगे, साथ में यह भी बताऊंगा कि रिजल्ट चेक करने के बाद अगर आपके रिजल्ट में एब्रीविएशंस आए हुए हैं like S Y C, S Y C T, S Y C P, absent, N C या आर एल आया हुआ है, तो ऐसी एब्रीविएशन से बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है। हालांकि ये रिजल्ट तो फेल का ही होता है, लेकिन इसको पास में कन्वर्ट किया जा सकता है, वो भी सिर्फ थर्टी डेज के अंदर। तीस दिन के अंदर रिजल्ट को पास में कन्वर्ट कर लेंगे, बट कैसे? अरे वही बताने के लिए तो इस वीडियो की शुरुआत कर रहा हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब रिजल्ट को चेक करने के लिए कुछ ज्यादा बड़ा काम नहीं करना है। गूगल पे जाइए, लिखिए NIOS April 2023 result, right. उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। जब क्लिक करेंगे तो एनरोलमेंट नंबर, यहां पर अपना एनरोलमेंट नंबर जो भी है वो डालिए और यहां पर कैप्चा डाल के सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। बस आपकी स्क्रीन पे आ जाएगा आपका रिजल्ट। अब ये एब्रीविएशंस अगर आपके सब्जेक्ट्स के सामने शो हो रही हैं तो मैं उसके बारे में भी आपको बता देता हूं। जब आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे या मोबाइल पे जब आपके सामने ये इस तरह का आपका रिजल्ट आ जाएगा तो यहां पर आपको देखना यह है कि जैसे ये रिजल्ट देख सकते हैं, इसमें ये बच्चा हर एक सब्जेक्ट के अंदर पास है, P P P P, but यहां पर क्या लिखा हुआ है, यहां पे लिखा हुआ है पास। इसका मतलब है ये रिजल्ट कंफर्म्ड पास है, क्योंकि NIOS बोर्ड के अंदर एक पास मार्कशीट लेने के लिए आपको कम से कम पांच subjects, minimum five subjects you have to clear. तो इस बच्चे ने पांचों सब्जेक्ट क्लियर कर लिया, यहां पर इसके रिजल्ट में पास आया हुआ है। अब मैं आपको कुछ ऐसे एग्जांपल्स बताता हूं जिसमें रिजल्ट में XXXX भी आ सकता है। अब आप इस रिजल्ट को देखिए, अगर आपके रिजल्ट में डबल एक्स डबल एक्स यहां पर आया हुआ है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सिंपल सा यह है कि आपने सिर्फ चार सब्जेक्ट पास किए हैं, यानी कि पांचवा सब्जेक्ट अभी पास होना बाकी है। जब तक ये स्टूडेंट अपना पांचवा सब्जेक्ट क्लियर नहीं कर लेता, जब तक इसके रिजल्ट में पांच पी लिखे नहीं आ जाते, तब तक यहां पर पास नहीं आएगा, यहां पर double X double X show होता रहेगा। अब इस रिजल्ट को देख सकते हैं आप, यहां पे देखिए प्रैक्टिकल के अंदर 60 मार्क्स हैं, लेकिन टीएमए में एब्सेंट है। टोटल इसके 60 मार्क्स है, फिर भी रिजल्ट के अंदर SYCT आया हुआ है। SYCT का मतलब क्या है? Subject yet to be clear in theory. इस बच्चे को थियरी का पेपर क्लियर करना पड़ेगा जिसमें ये एब्सेंट हो गया था। यहां पर आप देख सकते हैं आरएल लगा हुआ है और यहां पर इसके टोटल मार्क्स आ रहे हैं फिफ्टी जो कि इसके प्रैक्टिकल के थे, फिर भी इसके रिजल्ट के अंदर आरएल लग गया। इसका मतलब है रिजल्ट लेटर, रिजल्ट बाद में आएगा। अब यहां पर SYCT एक और लगा हुआ है, यहां पे इस सब्जेक्ट का पेपर भी है, इसको बच्चे को देना पड़ेगा जो कि होम साइंस का है, इसका पेपर में SYCT आया हुआ है। अब यहां पर है एब्सेंट एब्सेंट, तो इसका मतलब है इस बच्चे ने ये पेपर दिए नहीं, चाहे वो प्रैक्टिकल हो थ्योरी हो, इस बच्चे ने पेपर नहीं दिए थे, उसमें ये एब्सेंट हो गया है। तो यहां पर इसको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। अब एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। अब यहां पर आप गौर से देखिए, यहां पर पास है, पास है, लेकिन यहां पर लिखा हुआ है SYC। अब SYC का मतलब क्या है? सब्जेक्ट है हिस्ट्री का, हिस्ट्री का कोई प्रैक्टिकल नहीं होता, इसका मतलब है subject yet to be clear. इसका मतलब है इस बच्चे को थियरी का पेपर क्लियर करना पड़ेगा जिसमें ये एब्सेंट हो गया था। अगर आपके रिजल्ट में SYCT आया है तो इसका मतलब है उस सब्जेक्ट का आपको थियरी का पेपर देना होगा। अगर आपके रिजल्ट में SYCP आया है तो आपको उस सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल देना होगा। लेकिन अगर किसी रिजल्ट के अंदर SYC आता है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि उसका प्रैक्टिकल और थियरी दोनों ही आपको देना पड़ेगा। लेकिन अगर मान लीजिए सब्जेक्ट है इंग्लिश और इंग्लिश के रिजल्ट में सामने आया है SYC, तो इसका मतलब है इंग्लिश का प्रैक्टिकल तो होता नहीं, तो इंग्लिश का सिर्फ आपको थियरी देना है और आपके रिजल्ट में सुधार हो जाएगा। लेकिन अब ये मुझे बताइए कि रिजल्ट तो आ गया, तो अब कैसे 30 दिनों के अंदर, मैंने बताया था ना वीडियो के शुरू में कि 30 दिन के अंदर आपके रिजल्ट को पास में कन्वर्ट कर दूंगा, वो भी गारंटी के साथ। लेकिन ये कैसे पॉसिबल है, चलिए उसके बारे में मैं आपको बता देता हूं। My dear students, अगर कोई भी स्टूडेंट NIOS बोर्ड के अंदर फेल हो गया है तो यहां पर सोल्यूशन है ना, मैं आपको दे रहा हूं। 30 दिनों के अंदर आप कैसे पास करेंगे। फेल्ड स्टूडेंट्स Guaranteed Pass हो सकते हैं NIOS के थ्रू, वो भी सिर्फ कितने दिन में, 30 दिनों के अंदर, जो इस वीडियो में मैं बताना जा रहा हूं आपको, बड़े ध्यान से सुनिएगा, इससे आपका साल बच जाएगा, आपको पूरे साल मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, सिर्फ 30 दिन के अंदर अंदर आपका रिजल्ट पास में कन्वर्ट हो जाएगा। तो आपको पता होना चाहिए कि NIOS बोर्ड के अंदर एक सुविधा है On Demand एग्जाम। जी हां दोस्तों, मैं अपनी मर्जी से अपनी सीट बुक करूंगा, अपनी मर्जी से अपनी डेट लूंगा, अपनी मर्जी से पेपर देने जाऊंगा। बस मेरे को पेपर अच्छे से करके आना है। अगर प्रैक्टिकल है तो प्रैक्टिकल दूंगा, थियरी है तो थियरी दूंगा, दोनों है तो दोनों दूंगा, लेकिन डेट मैं डिसाइड करूंगा। कब डिसाइड करूंगा? मैं डिसाइड करूंगा डेट कैसे। On Demand एग्जाम के अंदर अगर NIOS का कोई फेल्ड स्टूडेंट है तो वो 30 दिनों के अंदर NIOS बोर्ड के अंदर अपने रिजल्ट को पास में कन्वर्ट कर सकता है। अगर उसके रिजल्ट में SYC, SYCT, SYCP और XXXX जैसे कुछ चीज आई है तो वो क्या करेगा, जून, जुलाई, अगस्त एंड सितंबर, ये चार महीने ऐसे हैं जिसके अंदर आप अपनी सीट बुक करके अपने रिजल्ट को पास में कन्वर्ट कर सकते हो। मैं आपको पूरा सपोर्ट करूंगा, पूरा हेल्प करूंगा और ये भी बताऊंगा कि क्या आप Guaranteed Pass होना चाहते हैं, तो इस बारे में भी मैं इस वीडियो के एंड में आपको जरूर बताऊंगा। वीडियो को पूरा एंड तक और समझिए। अब 30 दिनों में रिजल्ट को पास में कैसे कन्वर्ट करते हैं, इस पे NIOS बोर्ड क्या कहता है वो देखिए। यहां पर आप देख सकते हैं 16/5/2023 को ये नोटिफिकेशन आया था, जिसमें कि 6 जून से On Demand एग्जाम की शुरुआत कर दी गई थी। सीबीएसई के बहुत सारे फेल्ड स्टूडेंट जिन्होंने अपने रिजल्ट को पास में कन्वर्ट करने के लिए यहां पर सीट्स बुक की थी, जिसका मैं एग्जांपल अभी जीता जागता दिखाऊंगा। लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं कि सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी स्टूडेंट अगर पेपर देना चाहते हैं On Demand के अंदर तो वो NIOS हेडक्वार्टर्स में दे सकते हैं, या फिर आप पूरे स्टेट में कहीं भी रहते हो, पूरे इंडिया के अंदर, कर्नाटका, यूपी, चंडीगढ़, पंजाब, कहीं से भी हो, हरियाणा से, तो आपको करना क्या है, या तो आपके स्टेट के कोई भी रीजनल सेंटर जहां पर आपको सीट बुक करनी है, रीजनल सेंटर में आपका पेपर हो जाएगा, या फिर आपके घर के किसी नज़दीकी केंद्रीय विद्यालय के अंदर आपका पेपर हो जाएगा और आपका रिजल्ट पास में कन्वर्ट हो सकता है। तो बस करना यह है कि आपको अपनी सीट बुक करनी है, अपने सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है, उसकी फीस पे करनी है और अपनी सीट बुक करके और जाकर एग्जाम को क्लियर कर देना है। बस यहां पर प्रॉब्लम यह है कि On Demand एग्जाम में थोड़ा सा पेपर टफ आता है, तो उसके लिए हमने बहुत बेहतरीन तैयारी की हुई है अपने चैनल पे। यहां पर हम आपको देंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टडी मटेरियल्स, नोट्स और कुछ प्रैक्टिकल की फाइल्स और पीडीएफ्स, जिसे मात्र पढ़ने से, स्टडी करने से, कुछ चंद दिनों के अंदर स्टडी करने से आप अपने रिजल्ट को पास में कन्वर्ट कर लोगे। क्योंकि हम इस फील्ड में काफी टाइम से काम कर रहे हैं तो हमें मालूम है कि On Demand एग्जाम के अंदर आखिर क्या क्या आता है। तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं आप, NIOS बोर्ड ये कहता है 6 जून से पेपर शुरू हो गए थे, अब सीट्स जो है वो बहुत कम बच रही हैं, इसलिए जल्दी से जल्दी अपनी सीट को आपको बुक करवाना होगा। एग्जाम्पल ये देखिए, जितनी भी सीटें थी जून की वो सारी सीबीएसई के बच्चे ले गए। अब जो रही बची सीटें हैं वो आप में से जितनी जल्दी जो बच्चा बुक करेगा वो सीट लेके चला जाएगा, क्योंकि लिमिटेड सीट्स होती हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर छह तारीख को देखा जाए तो सिर्फ चार सीटें बची हैं, सात तारीख को पांच सीटें, ये सब पुरानी चीजें निकल चुकी हैं। आप यहाँ पर देखिए तेरह तारीख बुक, चौदह बुक, पंद्रह बुक निकल गया। यहाँ पर आप देखो सत्ताईस और अट्ठाईस जो कि अभी आया भी नहीं है, लेकिन सीटें ऑलरेडी बुक है, यहाँ पर कोई सीट नहीं बची। तो सीट कहाँ बची है? इक्कीस और बाईस की, और ये सीटें भी बहुत जल्द फुल होने वाली है। देखिए बाईस तारीख को सिर्फ दो सीटें हैं, इक्कीस तारीख को कितनी सीटें? सिर्फ छह सीटें हैं। तो इसी तरह से आपका जुलाई में, अगस्त में और सितंबर में भी सीट्स ऑलरेडी फुल हो चुकी हैं, लेकिन जहां जहां पे सीट बची है आप चाहो तो फटाफट अपनी सीट को बुकिंग करवा सकते हो। दोस्तों सीट बुक करना कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, बस आपको करना एक छोटा सा काम है जो मैं आपको बता रहा हूं। अगर आप अपने रिजल्ट को पासिंग में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप चाहें तो ये सीट हमसे भी बुक करवा सकते हैं। दोस्तों अगर Guaranteed Pass होना है तो मैं मिलाप गुप्ता आपको पूरा सपोर्ट करूंगा और तीस दिन के अंदर आपके रिजल्ट को गारंटी के साथ पास में कन्वर्ट कर दूंगा, राइट। यहां पर आप देख सकते हैं फॉर पासिंग रिजल्ट बस करना ये हंड्रेड परसेंट अगर आपको पास होना है, अगर आपके रिजल्ट में फेल है या XXXX है तो अपने रिजल्ट को पास में कन्वर्ट कर सकते हो, वो भी within thirty days. But how, आपको करना क्या है, ये है व्हाट्सएप नंबर। व्हाट्सएप नंबर पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं। आपको करना सिर्फ ये है, अपने इस मार्कशीट का जो आप ऑनलाइन देख पा रहे हैं उसको आप हमारे व्हाट्सएप पे सेंड करेंगे, और जैसे ही आप ये मार्कशीट हमारे व्हाट्सएप पे सेंड करेंगे हमारी टीम आपकी इस ऑनलाइन मार्कशीट को रिव्यू करेगी, उसको जज करेगी, एनालाइज करेगी और उसके बाद आपको व्हाट्सएप पे रिप्लाई करेंगे कि क्या आपके लिए बेहतर सॉल्यूशन है और किस तरह से आप अपने रिजल्ट को थर्टी डेज के बाद क्लियर कर पाते हो। तो यहां पर करना सिर्फ ये होता है कि अपनी सीट बुकिंग करनी होती है। तो दोस्तों बिल्कुल भी देरी ना करें, क्योंकि सीटें बहुत तेजी से फुल अप हो रही हैं। आपको पता है रिजल्ट आने के बाद कितना हड़कंप मच जाता है बच्चों के अंदर, हर बच्चा भाग रहा है सीट बुक करने के लिए। तो अगर आपको सीट बुक करनी है अभी तुरंत इस वीडियो के बाद आप डिसीजन ले चुके हैं तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहां पर ये नंबर भी दे रखा है और एक ये नंबर भी दे रखा है। आप दोनों नंबर पे हमें कांटेक्ट करके व्हाट्सएप पे मैसेज करके और जानकारी भी ले सकते हैं, और चाहे तो अपनी सीट को अभी इसी वक्त बुक करवा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपका इंतजार कर रहा हूं व्हाट्सएप पे आपके मैसेजेस का। फिलहाल बहुत सारे मैसेजेस ऑलरेडी आ रहे हैं, तो हम तो चले अपने मैसेजेस का रिप्लाई देने के लिए। आपके मैसेज का भी मुझे इंतजार रहेगा। मैं मिलाप गुप्ता मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.